तो दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हो instant loan लेना और अगर आप लोग भी चाहते हो कि आपको जल्दी से जल्दी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में रिसीव हो जाए और आप लोग भी चाहते हो कि बहुत ज़्यादा हाई अप्रूवल रेट्स में जो है आप अपने अपने रुके हुए कामों को इस instant loan से आप कंप्लीट कर सको, तो आप लोग एकदम सही वीडियो पे आ चुके हो, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे लोन प्लेटफॉर्म के बारे में जिसकी मदद से आप लोग जो है instant loan ले सकते हो। अब आपको पता है कि सारे के सारे instant loan प्लेटफॉर्म्स में सारी चीज़ें ही अलग होती है। लोन अमाउंट की जो राशि होती है, लोन अमाउंट अलग होते हैं, लोन ड्यूरेशंस अलग होते हैं, और डॉक्यूमेंट्स कभी कभी तो आपको ऐसा होता है कि कुछ जो मेन डॉक्यूमेंट्स है वो भी चाहिए, जो जो इंपॉर्टेंट नहीं भी होते वो आपसे नहीं भी मांगते हैं। तो ये ऐसे कंडीशन में लोन प्लेटफॉर्म्स के अलग अलग क्राइटेरिया होती है। खैर आज की इस वीडियो में आप लोग जिस लोन प्लेटफॉर्म के बारे में बात करने वाले हैं उस लोन प्लेटफॉर्म से आप लोग जो है अप टू ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक का जो है instant loan ले सकते हो। चाहो तो इससे ज़्यादा भी आप लोग ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे टोटल चीज़ डिपेंड करती है आपकी क्रेडिट एलिजिबिलिटी पे, इसके ऊपर आपकी सारी चीज़ डिपेंड करती है। बट ये एक टाइप का instant loan है जो कि आप लोगों के साथ डिमांड आ रही थी, तो मैंने सोचा इसके ऊपर डेफिनेटली एक वीडियो बना देनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग instant loan प्लेटफॉर्म्स के बारे में, जहां से आप लोग कैसे ऑनलाइन तरीके से लोन ले सकते हो। अब मैंने बात की है ऑनलाइन तरीके से लोन लेने की, क्योंकि instant loan आपको किसी बैंक या ब्रांचेस पे तो देखने को नहीं मिलेंगे, ये एक online loan प्लेटफॉर्म के तहत ही आपको देखने को मिलेगा। तो इसको समझने के लिए आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। इस वीडियो में बताए जाएंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स, इंपॉर्टेंट सी चीज़ें। अगर आप लोगों ने इसको एज it is वैसे ही फॉलो किया जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, तो डेफिनेटली आप लोग जो है इस लोन को apply कर सकते हो। इसके साथ में मैं आप लोगों को एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देख रहे हो तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ों को समझने की जरूरत है। जहाँ पे सबसे पहले ये है कि आपके पास कुछ मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स कहे तो मतलब कि आपके पास वो डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए जिससे आपकी ह्यूमन वेरिफिकेशन यानी कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन या फिर तीसरी भाषा में ई के वाई सी वेरिफिकेशन कंप्लीट की जा सके। और ई के वाई सी वेरिफिकेशन करने के लिए आपके पास दो ही बेसिक डॉक्यूमेंट चाहिए, जिन दो डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पे आपका loan apply हो पाएगा, जो कि है फर्स्ट पैन कार्ड, दूसरा है आधार कार्ड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास ये दो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हो। और दूसरी चीज़, जो जिस बैंक अकाउंट में आपको अपना लोन अमाउंट रिसीव करना है उन बैंक अकाउंट की आपके पास डिटेल्स होनी चाहिए। और ये तो हर किसी को पता है, जब आप लोग loan apply कर रहे हो तो आप लोगों को रिसीव भी तो करना है, तभी तो आप लोग उस लोन अमाउंट को यूटिलाइज कर पाओगे। और तीसरी चीज़, वीडियो को कहीं भी स्किप किए बगैर आपको पूरा एंड तक देखना है, इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। इस वीडियो में बताए जाएंगे इंपॉर्टेंट स्टेप्स। वीडियो को हाईलाइट देखने के चक्कर में स्किप कर दिया तो बहुत बड़ा नुकसान आपका ही होगा, इस बात का खास ख्याल रखना है। और साथ ही में अगर आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो, तो सबसे पहले आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करना है। वीडियो को लाइक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं करेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई है। So please like this video now. इसी के साथ में आप लोगों को इस वीडियो को शेयर करना है सभी दोस्तों के बीच में, जो भी आपके फ्रेंड्स ग्रुप है, रिलेटिव्स है और जो भी घर वाले हैं, और WhatsApp, Facebook, Instagram, social media, हर सोशल मीडिया के हर किसी प्लेटफॉर्म पर फैला दो। और इसी के साथ में जो ये सब्सक्राइब बटन है इस पर आपको टैप करना है और हमारे चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करने का सबसे बड़ा और मेन रीज़न ये है कि जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको रोजाना बेसिस पे हमारी वीडियोस देखने को मिलेगी, और क्योंकि रोजाना बेसिस पे वीडियोस देखने को मिलेगी तो इससे आप लोगों की जो लोन रिलेटेड प्रॉब्लम्स है ये आपकी ऑटोमेटिक से खत्म हो जाएगी। इसके साथ में जो ये कमेंट बॉक्स है यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, किस जगह से आप लोग वीडियो देख रहे हो, और साथ ही आपके लोन लेने का मेन रीज़न क्या है ये भी मुझे नीचे जो है कॉमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है। तो ये तो रही कुछ बेसिक सी चीज़ें जो कि आप लोगों को डेफिनेटली फॉलो करनी होगी।
तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा मेन वीडियो और जानते हैं कि आप लोग किस तरीके से जो है instant loan लेने वाले हैं अप टू ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक के लिए। तो बता देता हूँ, ये है हमारी वीडियो जो कि फिलहाल आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हो। वीडियो के जस्ट नीचे ये होता है टाइटल। सो ये जो टाइटल है, सबसे पहले आप लोगों ने इस टाइटल पे ही क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग टाइटल पे क्लिक करोगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलने के साथ ही थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये Website Link. तो ये जो Website Link देखने को मिल रही है ना, आप लोगों ने सिंपली इस Website Link पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस Website Link पे क्लिक करोगे, लिंक आपकी ऑटोमेटिक गूगल के सर्च ब्राउजर से कनेक्ट हो जाएगी और आपके सामने आ जाएगा गूगल का एक सर्च रिजल्ट। तो ये जो गूगल का सर्च रिजल्ट है, ये तभी आएगा जब मैंने बता दिया आपको ध्यान से, जब आप लोग डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करोगे और तभी आप लोग रिडायरेक्ट हो पाओगे। जहाँ पे आपको ये फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल रही होगी Loanpaao डॉट इन करके, सिंपली आप लोगों ने इसी वेबसाइट पे क्लिक करना है Loanpaao डॉट इन के। और ये पेज आने के बाद जाहिर सी बात है, ये डिस्क्रिप्शन के थ्रू ही आप लोग यहाँ पे आ पाओगे। और यहाँ पे अगर आप लोगों को नहीं पता तो बता देता हूँ, ये एक ऐसी प्लेटफॉर्म है, ये एक ऐसा वेबसाइट है Loanpaao डॉट इन, जहाँ पे आपको दुनिया भर की जितनी भी लोन कंपनीज है वहाँ से एक तरीके से आप loan kaise apply कर सकते हो विद प्रूवन मेथड्स के साथ में। और टोटली एक ऐसा ब्लॉक फाइनेंस जहाँ पे आपको टोटल दुनिया भर की सारी एप्लीकेशंस के बारे में रिव्यूज़ मिल जाएंगे और apply करने के प्रॉपर तरीकों के बारे में पता चल पाएगा। और आज हम इसी लोन ऐप के, इसी वेबसाइट के थ्रू जो है loan apply भी करने वाले हैं। तो आपको जब इस वेबसाइट पर आप लोग विजिट कर जाते हो तो आपका पहला स्टेप भी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूं, आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसको आप लोग डेली बेसिस पे यूज़ करते होगे। एग्जाम्पल के लिए मेरे फ़ोन में यहाँ पे क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, जिसको मैं डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ। खैर, आप लोग अपने फ़ोन के किसी भी ब्राउजर को यूज़ करते हो, आप उसका यूज़ सिंपली यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। आप लोगों को अपने फ़ोन का ब्राउजर ओपन करना है एक तरीके से। जैसे ही ब्राउजर ओपन करोगे, गूगल का सर्च इंटरफेस खुल जाएगा, जहाँ पे ये जो गूगल का सर्च बार है, सिंपली सबसे पहले आप लोगों ने इस पर टैप करना है। जैसे क्लिक करोगे, अब मैं यहाँ पे आपको एक वर्ड बता रहा हूँ, इस वर्ड को जाके आप लोगों ने सिंपली सर्च करना है, जो कि है Loanpaao डॉट इन। इस वर्ड को डालना है, सिंपली कर देना है सर्च। जैसे ही आप लोग Loanpaao डॉट इन डाल के सर्च कर दोगे, यहाँ पे गूगल का कुछ इस तरीके का सर्च रिजल्ट आ जाएगा टॉप पे, जो कि आप देख सकते हो। लेकिन एक बार मैं आपको जूम करके भी दिखाना चाहता हूँ कि मैंने एग्जैक्ट सर्च क्या किया है। तो ये मैंने सर्च किया है Loanpaao डॉट इन कुछ इस तरीके से, और आपको भी जाके एग्जैक्ट ऐसे ही सर्च करना है। और ध्यान रहे, आपको इस वर्ड को लिखने में किसी भी टाइप की मिस्टेक नहीं करनी है, वरना आप लोग किसी गलत गलत प्लेटफॉर्म पर भी रिडायरेक्ट हो सकते हो। तो इस बात का आपको बहुत ज़्यादा और खास ख्याल रखना है। जब आप लोग Loanpaao डॉट इन डाल के सर्च कर दोगे तो यहाँ पे गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाएगा कुछ इस तरीके से, जहाँ पे आपको फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल रही होगी ये वाली। सिंपली आपको इस पर टैप करना है, सिंपली आप लोगों ने इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पहुंचने के साथ ही मैं आपको फिर बताऊंगा कि आप लोग कैसे अप टू ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक का instant loan यानी कि क्विक loan kaise le सकते हो। तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट पर कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग वेबसाइट पर क्लिक कर दोगे, आपको थोड़ा सा वेट करना है, जहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी Loanpaao डॉट इन करके। वेबसाइट ओपन होने के साथ ही सबसे पहले क्या करना है, आप लोगों ने लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करोगे काफ़ी सारे यहाँ पे आपको अलग अलग लोन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। जिन अलग अलग लोन के ऑप्शन में से app loan के ऑप्शन ऑप्शन पे आपको सिंपली टैप करना है। जैसे ही आप लोग app loan के सेक्शन पर टैप करोगे तो एप्लीकेशन लोन से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल्स हैं आप लोगों के फ़ोन में वो खुल के आ जाएंगे, यानी वेबसाइट के अंदर आपके फ़ोन में शो नहीं करने लगेंगे। इसके बाद राइट साइड में एक सर्च बार है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जाके आपको सिंपली एक वर्ड सर्च करना है जिसका नाम है cash advance, ठीक है।
तो कैश एडवांस डाल के आपको लोगों ने सिंपली कर देना है सर्च। जैसे ही आप लोग कैश एडवांस डाल के सर्च कर दोगे, एक आर्टिकल शो करेगा आप लोगों के सामने जो कि है कैश एडवांस लोन ऐप से loan kaise le और लोन कैसे apply करें। तो सबसे पहले आज हम इसी लोन ऐप के माध्यम से लोन लेने वाले हैं और आपको मैं बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से इस लोन ऐप से लोन apply करोगे। लिखित रूप में जांचने के लिए आपको सबसे पहले इस आर्टिकल पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और जो भी आपके मन में जो डाउट्स है, जो भी बेसिक डाउट आते हैं कि ये लोन app loan कहाँ से दे रही है, कैसे देगी, कितना इंटरेस्ट लेगी और कितने दिन के लिए लोन मिलेगा, डॉक्यूमेंटेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और जो भी छोटे मोटे सवाल, वो पूरे सवाल को जवाब यहाँ पे आपको पूरे मेंशन है और पूरा यहाँ पे ए टू जेड आप लोगों ने आर्टिकल पढ़ लेना है। पढ़ने के साथ ही जब नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा ये apply now का बटन, जिस पे आपको सिंपली टैप करना है। जैसे ही आप लोग इस apply now के बटन पे क्लिक करोगे, सीधा पहुंच जाओगे कैश एडवांस ऐप के मेन होम पेज पे, जहां पहुंचने के साथ ही फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको लोन को प्रोसेस करना है और कैसे लोन को apply करना है। तो इसके लिए आपको इस apply now के बटन पर कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग apply now के बटन पे सिंपली क्लिक करते हो, आपके सामने कैश एडवांस ऐप का मेन होम पेज कुछ इस तरीके से खुल के आ जाएगा, जहां पे आपको सबसे पहले थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे आपको एग्री का एक बटन देखने को मिलेगा, इस पर आपको टैप करना है। जैसे ही टैप करोगे यहाँ पे आपके सामने एक परमिशन का पेज आएगा, जो कि जाहिर सी बात है सारे एप्लीकेशन में मैंडेटरी होता है आज की डेट में। तो वो परमिशन के पेज के लिए यहाँ पे आपको टिक मार्क करना है और एग्री के बटन पर आपको आगे बढ़ जाना है। इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि कैश एडवांस का होम पेज खुल के आ चुका है, जहाँ पे जो लोन अमाउंट है वो आपको मैक्सिमम ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक का मिल सकता है इतने इतने दिनों के लिए, और इतना इंटरेस्ट रेट आपको डेली बेसिस पे देना पड़ेगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपको ये भी चेक करना है कि बीस हज़ार का लोन तो चलो यहाँ पे लिमिट है, लेकिन आपको कितना मिल रहा है उसके लिए check the limit and apply पे क्लिक करना है, जहाँ पे सबसे पहले आपको साइन अप करना होगा। साइन अप के लिए मोबाइल नंबर डालना है, ओटीपी के बटन पर टैप करना है, ओटीपी आएगा यहाँ डालना है, टिक मार्क करना है, लॉग इन कर लेना है। अब दोबारा से आपके सामने ये चीज़ शो करेगी, जहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मैं ट्वेंटी थाउजेंड के लिए पूरा एलिजिबल हूँ। अगर आप एलिजिबल नहीं हो, आपको पंद्रह हज़ार या दस हज़ार का दे रहा है, तो शायद आपके ट्रांजेक्शन प्रोसेस उतना ही आपको आ, मतलब कि उतना ही आपको मतलब उतना ही दे सकता है। स्टार्ट लोन पे आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना जो है ओ सी आर इंस्पेक्शन करना होगा, जिसको आप लोग ई के वाई सी वेरिफिकेशन भी कहते हो अपनी भाषा में। तो वो करने के लिए आपको आधार कार्ड का फ्रंट एंड बैक को अपलोड करना है विद पैन कार्ड का। और यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि जब अगर आप लोग अपने डॉक्यूमेंटेशन को अच्छे तरीके से अपलोड कर देते हो तो तीस परसेंट आपका लोन प्रोसेस वहीं खत्म हो जाता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट बटन पे टैप करना है, फिर पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालनी है, वर्क इन्फॉर्मेशन डालनी है, ऑल्टरनेटिव इन्फॉर्मेशन डालनी है। अच्छा, ऑल्टरनेट इन्फॉर्मेशन में घर वालों के नाम अच्छे से डालने विद मोबाइल नंबर, और पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सारी डिटेल्स आपके डॉक्यूमेंट से मैच करनी चाहिए। लास्ट में आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स डिटेल्स डालनी है और apply now के बटन पर क्लिक कर देना है और आपका कैश एडवांस ऐप से जो लोन है वो ईजिली apply हो जाएगा। तो बहुत सिंपल स्टेप है इस लोन ऐप से लोन apply करना। बाकी मैंने पूरी डिटेल में समझाया और उम्मीद है आपको समझ में आ भी गया होगा। खैर कोई भी सवाल है नीचे कमेंट से पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी Instagram के लिंक है, वहाँ भी पूछ।